हे फ्रेंड्स, देखिए आज बात करने वाले हैं Divis lab के बारे में। इसके लिए बहुत क्वेरी आ रही थी, बहुत ज़्यादा लोग पूछ रहे थे कि भाई क्यों गिर रहा है और कितना ये गिर सकता है। तो जानेंगे देखिए कितना गिर सकता है और, और क्यों गिर रहा है इसका भी कारण देखेंगे, और कब से ये रिकवरी लेगा वो भी देखेंगे। साथ ही साथ एक गुड न्यूज़ इसकी आ रही है, वो भी आज हम इसमें देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले यदि अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। देख लेते हैं, देखिए आप अगर चार्ट देखें कंपनी का तो एक दिन का अगर देखेंगे तो एक छोटी सी मामूली सी गिरावट है 0.47% की। एक हफ्ते के अगर देखें तो एक हफ्ते में नीचे ही रहा है हमेशा शेयर, आप देख सकते हैं इसने लो बनाया है 3261 का। एक साल का अगर देखें तो यहाँ पर भी देखेंगे तो 3261 का ही इसका लो है, ये देखिए, जो कि इसका इस साल का और लो है ये। और साथ ही साथ इस साल जो है हाई गया था पाँच हज़ार सतहत्तर रुपये पर, माइनस में 33% के नेगेटिव रिटर्न है। तो कारण इसका क्या रहा देखने की कोशिश करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं इसको। देखिए वैसे तो कंपनी ने बहुत शानदार मल्टीबैगर रिटर्न हमें दिए हैं, आठ रुपये से चलकर और एक टाइम को पाँच हज़ार एक सौ उनचास रुपये पर पहुंचा था। कुल मिला के पाँच सॉरी अट्ठावन हज़ार तीन सौ उनचास परसेंट का रिटर्न कंपनी ने दिया था लॉन्ग टर्म में। लेकिन अभी जो है इसका देखिए अगर रिजल्ट देखें तो सेल्स हुई है जो 2200 करोड़ की हुआ करती थी, 2500 करोड़ की सेल्स हुआ करती थी, वो रह गई है घटकर 1855 करोड़ की। एक ख़राब रिजल्ट कंपनी का आया। और अगर प्रॉफिट भी देखेंगे तो प्रॉफिट भी काफ़ी तगड़ा गिरता हुआ हमें दिखाई दिया। 1000 करोड़ के जहां प्रॉफिट हुआ करते थे वहां रह गए 615 करोड़ के क्वार्टरली जो प्रॉफिट है। तो जिस वजह से कंपनी बहुत ही तेज़ी से शेयर नीचे गिरते हुए आपको दिखाई दिया। देखिए यहाँ भी अगर नेट प्रॉफिट देखेंगे तो 900 से चार सौ चौरानवे लगभग आधा हो गया, जिस कारण कंपनी का शेयर जो है बहुत ही नीचे एकदम से गया। शेयर में हमें तेज़ गिरावट इसमें देखने को मिली। देखिए वैसे अगर देखें फंडामेंटल तो बहुत स्ट्रॉन्ग है, प्रमोटर्स भी देखिए बावन परसेंट, एफ I I भी पंद्रह परसेंट और इक्कीस परसेंट लगभग डी I I, और सिर्फ पब्लिक के पास है ग्यारह परसेंट का। तो फंडामेंटल तो कंपनी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन ये सिर्फ इसी कारण से गिरा कि प्रॉफिट बुकिंग एक आई और बहुत हाई जा चुका था शेयर। साथ ही साथ जो इसने रिजल्ट दिया क्वार्टर क्वार्टरली रिजल्ट, वो बहुत बेकार एक रिजल्ट हम कहेंगे आया कंपनी का, जिस कारण ये कंपनी गिरती हुई दिखाई दी। अब इसके लेवल जानने की कोशिश करेंगे। देखिए तो अब हमने अपना चार्ट ओपन कर लिया है। चार्ट पे देखेंगे तो अभी चल रहा है बत्तीस सौ इकहत्तर रुपये का इसका करंट प्राइस। अपने लगभग सभी लेवल इसने तोड़ दिए हैं। चौंतीस सौ पचास का अड़तालीस का ये एक सपोर्ट था, इसको भी तोड़ा। और अब जो अगला सपोर्ट होगा कंपनी का, स्टॉक का, वो रहने वाला है, यही है बत्तीस सौ सत्तर रुपये का। तो आपको कल सोमवार के दिन कंपनी ऊपर हुए, ऊपर जाते हुए शेयर ये दिख सकता है आपको, रिकवरी एक दिखाएगा। क्योंकि देखिए कई बार यहाँ से सपोर्ट ले चुका है, एक बार यहाँ पर बत्तीस सौ पचास पे लिया है, एक बार यहाँ लिया है, एक बार ये है यहाँ इसने सपोर्ट लिया है। तो बत्तीस सौ पचास, बत्तीस सौ सत्तर के ऊपर हमेशा सपोर्ट लेता ही है। साथ ही साथ एक बार यहाँ देखेंगे आप, यहाँ पर ये वाला, यहाँ पर, तो यहाँ पर भी देखिए बत्तीस सौ तिरसठ से ही इसने सपोर्ट लिया है। तो यहाँ से एक अच्छी रिकवरी कंपनी में आ सकती है फिर से। और अगर वहाँ से गिरता है शेयर तो यहाँ तक जाएगा, ये है ज़्यादातर गिरने की संभावना तीन हज़ार तक, हद से हद तीन हज़ार तक शेयर गिर सकता है। यहाँ पर आप देखिए तीन हज़ार तक ये शेयर गिर सकता है, उससे नीचे अभी पॉसिबल नहीं है। यहाँ तो आना मुश्किल है, लेकिन अगर यहाँ से गिरता है फिर तो बहुत ही ज़्यादा नीचे जाएगा। पर अब ऐसा होगा नहीं, क्योंकि एक गुड न्यूज़ भी कंपनी में है और जो प्रॉफिट बुकिंग कंपनी में आनी थी वो आ गई है। इससे ज़्यादा कुछ भी बैड न्यूज़ नहीं है, सिर्फ एक क्वार्टर रिजल्ट के अलावा। देख लेते हैं, देखिए गुड न्यूज़ क्या है। तो अगर हम इसमें नीचे जाएं बीएसई की साइट पर, तो यहाँ आपको मिलेगा, देखिए, तो ये देखिए, ये कोई अलुपति पद्मा नव पात्रो ये हैं, कोई, कोई पर्सन है। और देखेंगे आप नियुक्त पर्सन है इसमें, इन्होंने 6400 शेयर अपने प्लेज थे इनके इक्विटी शेयर, ये इन्होंने अपने देखिए प्लेज जो है रिलीज कराए हैं, यहाँ आप देख सकते हैं। और कितने रुपए के ये बनेंगे लगभग, ये देखिए दो करोड़ दस लाख पैंतीस हज़ार दो सौ रुपये के ये शेयर थे, ये इन्होंने अपनी प्लेज छुड़वाई है। तो बहुत ही शानदार एक रिकवरी अब कंपनी में आपको देखने को मिल सकती है। देखेंगे बारह अक्टूबर सॉरी बारह नवंबर 2022 का ही है ये। तो अब आपको कल जो मार्केट खुलेगा चौदह तारीख में, इसका असर उसमें देखने को मिलेगा। और देखा होगा कि दस तारीख में, दस तारीख में भी जो शुक्रवार को जो मार्केट बंद हुआ उसमें भी शेयर जो है आपको थोड़ा संभलता हुआ दिखाई दिया। अब जो है सोमवार से आपको तेज़ी दिखा सकता है और अगर नीचे की साइड जाएगा तो तीन हज़ार तक का लेवल दिखा सकता है, उससे ज़्यादा नहीं गिरेगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।